ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा नवंबर और दिसंबर का राशिफल। नवंबर में और दिसंबर में कौन कौन सी राशियां ज़्यादा भाग्यशाली हैं, कौन कौन सी राशि के पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के, नौकरी के हर प्रकार के शुभ योग हैं, कौन कौन सी राशि वालों को विशेष सावधानी भी रखनी होगी। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं। नवंबर और दिसंबर का राशिफल सभी राशि वालों का, साथ ही कौन सी ऐसी राशियां हैं जिनके ज्यादा योग हैं, तो ध्यान से आपको सुनना है। सबसे पहली है mesh Rashi. राशि स्वामी मंगल एवं सूर्य बुध की दृष्टियां रहने से, यानी राशि स्वामी जो मंगल है वो है mesh Rashi का स्वामी है। राशि स्वामी मंगल की शुभ दृष्टि, साथ ही सूर्य बुध की दृष्टियां भी रहने से मान सम्मान, यानी ऐसा कार्य बढ़ेगा होगा आपके द्वारा जो आपका मान सम्मान बढ़ेगा एवं प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। उच्च प्रतिष्ठित लोगों के साथ में आपका मेल जोल बढ़ेगा, यानी अच्छे लोगों के साथ में जो इज्जतदार व्यक्ति हैं उनके साथ में आपका मेल जोल बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन में उत्साह, यानी आपके गृहस्थ जीवन में आपके में खुशी आएगी, उत्साह बढ़ेगा आपका। ऐसे कार्य सिद्ध होंगे जिनसे आपका मन प्रफुल्लित रहेगा। सहयोग तथा सुख साधनों की अधिकता भी बढ़ेगी, यानी हर प्रकार के सुख साधन बढ़ेंगे। पांच दिसंबर से मंगल केतु युक्त अष्टमत रहने से, अब आपको ध्यान देना है कि पांच दिसंबर के बाद, पांच दिसंबर तक समय अच्छा है, पांच दिसंबर से मंगल केतु एक साथ रहने से, युक्त होने से, वो भी अष्टम भाव में आपके शरीर पर कष्ट हो सकता है। घरेलू उलझने, बनते कार्य में अड़चने आ सकती हैं। धन का अपव्यय तथा लाभ में कमी हो सकती है। मंगल स्वराशिगत होने से कठिन परिस्थितियों के बावजूद आय के साधन बनेंगे। मंगल आपका अच्छा रहेगा, मंगल शुभ रहेगा, लेकिन केतु का प्रभाव आपके लिए शुभ नहीं रहेगा। तो आपके लिए योग अच्छा है संतान धन प्राप्ति का, लेकिन थोड़ा शरीर का ध्यान आपको रखना है, हनुमान जी की पूजा करते रहे। दूसरी जो राशि है वह है vrashabh rashi. vrashabh rashi वालों के लिए समय थोड़ा सा ठीक नहीं है। शुक्र अष्टमत रहने से स्वास्थ्य में परेशानी, पेट विकार आदि के कारण परेशानी हो सकती है। मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि vrashabh rashi वालों को नवंबर और 18 दिसंबर तक बहुत ध्यान रखना है। 18 दिसंबर तक आप पूजा पाठ पर ज्यादा ध्यान दें, तो इसका थोड़ा सा योग कम है। अगली जो राशि है वह है mithun rashi.
अधिकांश समय व्यापार के क्रय विक्रय में आपका व्यतीत होगा, किंतु शनि की ढैया से होने के कारण व्यवसाय में थोड़ी सी परेशानी आपके में आएंगी। इक्कीस से बुध छठवें केतु युक्त होने से संतान संबंधित चिंता भी दूर होगी। इस मास बुध की स्वदृष्टि यानी दिसंबर में बुध की स्वग्रही दृष्टि होने से कारोबार में आपकी उन्नति बढ़ेगी। आपके कठिनाइयों के बावजूद हर प्रकार के कार्यों में सफलता मिलेगी। गृहस्थ जीवन में आपके में खुशहाली आएगी, हर प्रकार के कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। तो आपका यह समय दिसंबर का बढ़िया रहेगा। kark rashi, बीस नवंबर तक गुरु की उच्च दृष्टि थी जो आपके लिए अच्छा है। गृह में मंगल कार्य एवं धार्मिक कार्य संपन्न होंगे। नए नए मित्रों से मेल मिलाप बढ़ेगा, मान प्रतिष्ठा में वृद्धि, परिवार में सुखद माहौल होगा और संतान सुख आपको मिलेगा। थोड़ी सी परेशानी हुई लेकिन संतान सुख का योग है। दिसंबर में कारोबार में व्यवस्थाएं बढ़ेंगी, कठिनाई के बावजूद धन प्राप्ति के योग बनेंगे। विद्यार्थियों को विशेष लाभ मिलेगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। किसी बात को लेकर के मन अशांत रह सकता है। गृहस्थ जीवन में तनाव की स्थिति रहेगी। शारीरिक का विशेष ध्यान रखना है। सोलह दिसंबर के बाद किसी कार्य को लेकर के घरेलू उलझनें बढ़ सकती हैं। भगवान शिव जी की पूजा का विशेष ध्यान रखें। singh rashi, मास आरंभ में वृथा भागदौड़ की परेशानी होगी। भागदौड़ के उपरांत भी आय अल्प रहेगी। व्यर्थ के झंझटों में वाद विवाद से दूर रहें, अन्यथा हानि हो सकती है। किसी के वाद विवाद से दूर रहें। नवंबर का महीना आपका मध्यम प्रकार का रहने वाला है। दिसंबर का महीना अत्यंत संघर्ष के बावजूद कार्यों में सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। कुछ कार्यों में विलंब होगा, लेकिन धन और सुख साधनों में आपके में वृद्धि होगी। परिवार में शुभ मंगल कार्य संपन्न होंगे। पंद्रह के पश्चात विदेश का भी योग बनेगा। वहीं विद्यार्थियों को नौकरी में बड़ी सफलता मिलेगी। महिलाओं को भी विशेष लाभ मिलेगा। तो mesh Rashi, mithun rashi और singh rashi, ये राशियां बहुत ही अच्छी रहने वाली हैं। अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। बुध बीस तक द्वितीयस्थ होने से बिगड़े कार्यों में सुधार, धन लाभ व प्रगति के मार्ग प्रशस्त होंगे। अत्यधिक परिश्रम करने पर आपको विशेष लाभ भी मिलेगा। निकट बंधुओं से किसी बात को लेकर के लड़ाई झगड़ा हो सकता है। दिसंबर का महीना विशेष ही शुभ रहने वाला है। बनते कार्यों में सफलता व पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। अकस्मात धन का व्यय भी होगा। किसी कार्य को लेकर के अकस्मात धन भी खर्च होगा और धन के संतान के योग भी बनेंगे। तो योग आपका अच्छा है। तुला राशि, शुक्र तृतीय भाव में रहने से पराक्रम एवं पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। यानी तुला राशि वालों के लिए नवंबर का महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है राशि ग्रहण के हिसाब से।
शुक्र तृतीय भाव में है आपके में, जो आपके पराक्रम में और पुरुषार्थ में वृद्धि करेगा। निर्वाह योग आय के साधन बनेंगे, यानी आपके आय के साधन बनेंगे, अर्निंग स्रोत बढ़ेगा। गत किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी। मासान यानी महीने की शुरुआत में धन का लाभ बहुत बड़ा मिलने वाला है, वही संतान का लाभ भी आपको मिलेगा। शुक्र शनि युक्त चतुर्थ संचार करने से सर्विस व व्यवसाय में आपके में उन्नति बढ़ेगी। वह उन्नीस से शुक्र वक्री होने से थोड़ी सी परेशानी आपको आ सकती है, यानी उन्नीस दिसंबर तक आपका समय बेहद ही अच्छा है। संतान धन प्राप्ति के अच्छे योग बनेंगे। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए सोलह नवंबर तक थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। उसके बाद में थोड़ा सा समय आपका जरूर बदलेगा। फिर पांच दिसंबर से मंगल इसी राशि में होने से स्वास्थ्य में सुधार होगा और बनते कार्य भी आपकी जो अड़चने आ रही थी वह दूर होंगी। तो बहुत ही अच्छा योग रहने वाला है वृश्चिक राशि का भी पांच दिसंबर के बाद में। धनुराशि वालों का बहुत ही अच्छा मान सम्मान में वृद्धि, धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, निर्वाह योग आय के साधन बनेंगे, उच्च प्रतिष्ठित लोगों से आपके संपर्क बढ़ेंगे, परिवार में शुभ मंगल कार्य संपन्न होंगे व पुत्र संतान प्राप्ति का बहुत ही अच्छा योग बनेगा। मकर राशि, धन सुख व संतान का सुख तो आपको मिलेगा, साथ ही आमोद प्रमोद आदि साधनों में विस्तार भी बढ़ेगा। कोई शुभ मंगल कार्य संपन्न होगा, व्यवसाय में भी और नौकरी में भी आपका दायरा बढ़ेगा, आपका लाभ मिलेगा आपको जो है। वही कुंभ राशि और मीन राशि भी विशेष ही लाभकारी और शुभ रहने वाली है। नवंबर और दिसंबर का महीना आप दोनों के लिए खुशियां लेकर के आने वाला है, लेकिन कुछ परेशानियां भी साथ में आएंगी, इसलिए विशेष सावधानी भी आपको रखनी होगी। नए कार्य संपन्न होंगे, साधनों का विस्तार होगा और कुछ ऐसी मुसीबतें आएंगी अनदेखी जिनकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है, तो विशेष सावधानी भी आप रखें। भगवान शिव जी की और माता दुर्गा की आराधना, भगवान विष्णु की आराधना करते रहें, आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। गौ माता की पूजा करें।